ग्रो आप ओपन करें जिस फंड में आपको इन्वेस्ट करना है वो फंड आप चूज करें अब मेंथली SIP पे क्लिक करें यहाँ पे अमाउंट एंटर करें जो आप हर मैने इन्वेस्ट करना चाहते हैं फिर प्रोसीड पे क्लिक करें SIP कटने का डेट सेलेक करने के लिए SIP डेट पे क्लिक करें पहले SIP पेमेंट और दूसरे SIP पेमेंट के बीच 30 दिन का गाप होना चाहिए अगर यह 30 दिन का गाप नहीं हुआ तो SIP डिडक्शन अगले मैने होगा अब पे नाव पे क्लिक करें पेमेंट मेथड चूज करें जिसके तुरू आप पेमेंट करना चाहते हैं हमने इस विडियो पे UPI Payment यूज किया है पे यूजिंग UPI पे क्लिक करें UPI Payment के लिए आप चूज करें अब पेमेंट प्रॉसस कम्प्लीट करें आपका investment अब पूरा हुआ अगर आपने biller या otm one time mandate अड़ नहीं किया है तो अगले SIB के auto deduction के लिए otm या फिर biller अड़ करें वीडियो के description में biller और otm अड़ करने का video link दिया हुआ है हुआ है